अस्सलाम वालेकुम। डे सेवन python ka chilla 2023 में खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम जो चीज़ देखने वाले हैं वो है pandas के थ्रू डेटा कैसे इनपुट करना है और डेटा को व्यू कैसे करना है इन Python. टाइम ज़ाया किए बगैर हम स्टार्ट करते हैं। हमारे पास ये डेटा सेट था जो हमने अपनी लाइव क्लास के अंदर डाउनलोड किया, यानी कि डेटा कलेक्ट किया। कलेक्ट करने के बाद हम इसको अब pandas की लाइब्रेरी के अंदर जो है वो लेके आने वाले हैं। आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा डेटा सेट के अंदर प्रॉब्लम आती है तो हमें वो रैंगल करनी पड़ती है, यानी कि यहाँ पे हाइट, वेट और फेवरेट डिश का डेटा हमने अपनी क्लास पार्टिसिपेंट से लिया और इसके अंदर आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो हैं वो थी। मतलब कि कुछ कुछ लोगों ने यहाँ पे फीट के अंदर हाइट लिखी थी, लेकिन उन्होंने कॉमा और अपोस्ट्रॉफी जो कॉमा होता है उसको यूज़ करके आगे यूज़ किया था, लाइक फाइव इलेवन। तो हम इस तरीके से इसको कन्वर्ट किया हुआ है हमने और फिर हम इसे यूज़ कर रहे हैं फॉर फर्दर एनालिसिस। तो जहाँ पे केजी की बात आ रही थी हमने उसको वैसे कर लिया। यहाँ पे आप फ़िल्टर लगा के चेक भी कर सकते हैं कि आपके पास अगर कोई वैल्यूज़ डिफरेंट किस्म की हैं, यानी कि मेरे पास अगर ये वाली वैल्यू डिफरेंट आ रही है तो इसको मैंने किस तरीके से सेट करना है। और यहाँ पे 167 किसी ने लिख दिया, यहाँ पे 178 लिख दिया, तो I have to convert these values as well, ताकि हमारा डेटा जो है वो बेसिकली सही तरीके से रेंगल हो जाए। मैंने इसको यहाँ पे फ़िल्टर किया, फ़िल्टर करने के बाद यहाँ से मैं इसको ओके करता हूँ तो मेरे पास ये वैल्यूज़ आ गई। तो इसको मैं 5.6 में कन्वर्ट कर देता हूँ, इसको 6 कह देते हैं। सिमिलरली यहाँ पे फ़िल्टर मैं सेलेक्ट ऑल कर लेता हूँ ताकि मेरे पास कोई इशू ना बने। और यहाँ पे अगर आप देखें तो इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि फ़िल्टर जब लगता है तो यहाँ पे हम फ़िल्टर को अप्लाई करते हैं। ये सेम एक्सेल वाला फ़िल्टर है, यहाँ पे भी हम वेट की वैल्यूज़ देखेंगे। यहाँ पे फ़िल्टर लगाने के बाद कि कोई केजीज़ वगैरह में तो नहीं दी हुई किसी ने, तो यहाँ पे किसी ने नहीं दी, तो ये भी ओके है हमारे पास। तो ये फुल डेटा हमारे पास आ गया। अब इसको pandas के अंदर कैसे हमने लोड करना है वो देखते हैं। डे सेवन है तो यहाँ पे एक नई फाइल बनाएंगे, इसको हम नाम देंगे pandas underscore zero two dot I P Y N B. ये नई फाइल बना ली है। अब इस फाइल के अंदर हम अपनी फाइल ये वाला डेटा जो है इसको import करेंगे। पहला तरीका ये है कि यहाँ से डेटा को कॉपी करें, डे सेवन के अंदर पेस्ट कर दें, तो ये आपके पास यहाँ पे डेटा आ जाएगा। ठीक है, अब डेटा को import करने के लिए आपने क्या करना है, we will see that data हमारा सेव हो गया। Yes, I was just confirming. तो हम यहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे सबसे पहले हमने लाइब्रेरीज import करनी है। ठीक है, तो तरीकाकार ये होता है नोटबुक बनाने का, जो मैंने आपको कल भी बताया था कि आप सिंपली क्या करते हैं, ये इस तरीके से चीज़ों को लिखते हैं। ठीक है, पहले सेल के अंदर तो मैं ऐसे ही कॉपी करता हूँ उसको, यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ और आज हमारे पास है सात जनवरी 2023। मैं इसको रन करता हूँ, ये मेरे पास इस तरीके से मार्कडाउन की फर्स्ट सेल जो है वो रन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखते हैं कि एरर आती है तो यूजुअली आपके पास यहाँ पे Python सेलेक्ट होता है। तो इसको चेंज करने के लिए आप सिर्फ सेल के ऊपर यहाँ पे क्लिक करें, प्ले के नीचे क्लिक करने के बाद एम का बटन दबा दें तो ये ऑटोमेटिकली मार्कडाउन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। अगर आप वाई का बटन दबाएंगे तो ये Python के कोड के अंदर हो जाएगा। तो एम और वाई दो कमांड्स हैं। मैं कोड एंटर करता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले हमने लाइब्रेरीज जो हैं वो import करनी है, तो हम करते हैं import pandas as P D। आप पिछले लेक्चर देखेंगे तो आपने pandas को अपने पास इंस्टॉल किया हुआ है। अगर आपने पा-, pandas की लाइब्रेरी को इंस्टॉल नहीं किया तो आप लिखेंगे pip install pandas। क्योंकि ये हमने की हुई है तो इस वजह से मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ और यहाँ पे सिंपली इसको pandas को import करता हूँ। एक्टिव होगी हमारे पास। अब यहाँ पे लिखते हैं, मैं यहाँ थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको ईजिली कोड नज़र आए। यहाँ पे लिखेंगे P D dot read Excel, क्योंकि एक्सेल की फाइल है। अब इसके अंदर अपोस्ट्रोफी कोमाज या सॉरी इन्वर्टेड कोमाज के साथ हम फाइल का नेम लिखेंगे, वो है pandas underscore zero one underscore day six, pandas underscore zero one underscore day six dot X L S X. ये इस तरीके से हम इस फाइल को import करेंगे और इसको एक data-frame का हम नाम दे देंगे, ठीक है। जैसे हमने कल वाले लेक्चर में किया था, ये मैंने फाइल import करके data-frame का नाम दे दिया। अब सबसे पहले मैं data-frame देखूंगा तो मैं सिंपली data-frame लिख देता हूँ। तो ये हमारे पास डेटा इस तरीके से था, हाइट, वेट, फेवरेट डिश का डेटा, ठीक है। अब इस डेटा सेट को व्यू करने के लिए कुछ और कमांड्स भी हैं जो आज हम देखने वाले हैं। यहाँ पे व्यू data-frames in pandas या इन Python यूजिंग pandas, ठीक है, इन Python यूजिंग pandas। तो कुछ कमांड्स हम आज देखने वाले हैं, तो आप गौर कर, गौर करिएगा, कुछ आपने पहले देखी हुई हैं। तो जब भी आप डी एफ डॉट head लगाते हैं तो इससे ऊपर वाली पांच रोज़ आपके पास आ जाती हैं, ठीक है। अब आप देखें कि ये भी मेरे पास मार्कडाउन का कोड है, तो इसको मैं वाई दबाऊंगा तो ये Python में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से ये मेरे पास Python आ गया। या आप यहाँ पे सिलेक्ट करें और यहाँ से मार्कडाउन या Python सेलेक्ट करते जाएं, यहाँ पे सर्च करने के बाद, तो फिर भी ठीक है। तो इस सेल के अंदर अब पांच वैल्यूज़ पहले वाली आ गई हैं, ठीक है। अगर मैं दोबारा से टेल को व्यू करना है तो मैं यहाँ पे डी एफ डॉट टेल लिखूंगा और इस तरीके से करूंगा। ये यहाँ पे मार्कडाउन ऑटोमेटिकली आया हुआ है। मैं यहाँ पे Python सर्च करके भी Python सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो ये मेरे पास डी एफ डॉट टेल आ गया, ठीक है। अब टेल के बाद अगला जो हमारे पास कॉलम है, हम उसको ये चेक करते हैं कि डेटा की इंफॉर्मेशन कैसी है। तो उसके लिए डी एफ डॉट info लगाएंगे। info से क्या होगा, हमें डेटा की पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। इससे भी पहले मैंने आपको कल एक बताया था डी एफ डॉट शेप, डेटा की शेप यानी कि रोज और कॉलम्स कितने हैं। 87 रोज है हमारे पास, 3 कॉलम्स हैं, तो 87 बाई 3 डेटा की शेप है। अगर आपसे इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है कि डेटा की शेप क्या होती है, then you can see it's actually rows मल्टीप्लाइड बाय कॉलम या कोमा कॉलम। तो इसके बाद हम देखते हैं डेटा डॉट info, तो इससे हमें पता चलता है कि कौन सा डेटा किस किस्म का है। हमारे पास हाइट, वेट और फेवरेट डिश है 87, 87, 87 यहाँ पे ये तीन हमारे पास नॉन नल काउंट है, यानी कि इसमें खाली सेल कोई भी नहीं है, ठीक है। और बाकी हमारे पास इंडेक्स की रेंज 87 है और इस तरीके से हमारे पास डेटा शो हो रहा है। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे आपको मैंने असाइनमेंट दी हुई है कि आपने इन डेटा सेट्स को टाइप कास्टिंग करनी है, ठीक है। तो आपकी असाइनमेंट ये है कि आपने यहाँ से इसको टाइप कास्टिंग करनी है, इन वैल्यूज़ को आगे कन्वर्ट करना है, ठीक है जी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि आपने किस तरीके से डेटा को चेक करना होता है। फिर अगली कमांड हमारे पास आती है, वो है डी एफ डॉट इंडेक्स। अक्सर औकात ये इंडेक्स की कमांड तब लगती है जब आपने इसके इंडेक्सेस देखने हो, ठीक है। अगर 0 से 87 तक है तो आपको ये पता चल रहा है कि ये इंडेक्सेस हैं इसके। 0 से स्टार्ट हो रहा है और स्टॉप होता है 87 पे, स्टेप इसका 1 का है। जैसे इन्फॉर्मेशन के अंदर हमारे पास आया था कि हमारे पास टोटल 87 एंट्रीज हैं। इंडेक्स, इंडेक्सेस क्या होते हैं या इंडेक्स क्या होता है, जैसे डेटा फ्रेम देखें तो उसके ये जो सीरियल नंबर होता है ये सारे के सारा इंडेक्सेस कहलाता है, ठीक है जी। तो हम जाते हैं जी अगली कमांड पे। अगर आपने सिर्फ और सिर्फ आपका डेटा फ्रेम बहुत बड़ा है और उसके सिर्फ कॉलम्स देखने हैं तो सिंपली लिखेंगे इस तरीके से डी एफ डॉट कॉलम्स। अब अक्सर औकात आपको ये ब्रैकेट लगाने से index object is not callable, ठीक है। तो हमने क्या करना होता है, ब्रैकेट के बगैर चेक करना होता है। अब ये ब्रैकेट लगाने और ब्रैकेट के बगैर क्या फ़र्क है, प्लीज़ इसको गूगल ज़रूर करें, क्योंकि ये कल भी मैंने असाइनमेंट दी थी, आप में से काफ़ी लोगों ने नहीं भेजी, तो प्लीज़ गूगल फॉर इट। तो हाइट, वेट और फेवरेट डिश का डेटा जो है हमारे पास है, तो तीन हमारे पास कॉलम्स हैं या वेरिएबल्स हैं, तो इस वजह से हम इनको देखेंगे यहाँ पे, ठीक हो गया। अब इसके बाद हमारे पास डी एफ डॉट describe का फंक्शन है। यूजुअली डी एफ डॉट describe का फंक्शन तब लगता होता है जब आपके पास वैल्यूज़ न्यूमेरिक के अंदर हों। हमारे पास ये चेक करें, ये हमारे पास काउंट है, ठीक है, हाइट और वेट का ये फेवरेट डिश है, ठीक हो गया। तो अब क्या हो रहा है, हमारे पास काउंट हमारे पास 87 है तीनों का, यूनिक वैल्यूज़ यहाँ पे 21 किस्म की हैं, यहाँ पे 40 किस्म की हैं और यहाँ पे 5 किस्म की हैं। यूनिक वैल्यूज़ का मतलब ये है कि आपके पास किस किस्म की वैल्यूज़ हैं, मतलब 5 किस्म की बिरयानी और ये डिफरेंट हमने डिशेस यहाँ पे ली हुई। यहाँ से चेक करें तो आपके पास फेवरेट डिश कितनी आ रही है, यूनिक वैल्यूज़ 5 आ रही हैं, ठीक है, क्योंकि अक्सर औकात लोगों ने कोई एक सेलेक्ट ही नहीं की होगी, बट वी विल सी कि ये किस तरीके से चलता है। तो आपके पास टॉप जो है वो तकरीबन 5.8 है, ठीक है, फिर वेट है, फिर फ्रीक्वेंसी जो है 10 है और 6 है टॉप की। तो इस तरीके से डी एफ डॉट describe का फंक्शन आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप डी एफ डॉट describe के अलावा कोई और फंक्शन यूज़ करना चाहें आप वो भी कर सकते हैं, यानी कि अपने डेटा को व्यू करने के लिए आप डिफरेंट किस्म का फंक्शन यूटिलाइज कर सकते हैं। अब अगर आपने डी एफ डॉट सॉरी, यहाँ पे डी एफ डॉट describe ही रहने देते हैं ताकि आपको पता चले। जब आप इसको टाइप कास्टिंग करेंगे तो क्या फ़र्क आता है, जस्ट लेट मी नो। फिर हम देखते हैं जी डी एफ डॉट इसको टी लिख देते हैं। इससे क्या होता है, डेटा जो है वो ट्रांसपोज हो जाता है लाइक दिस। पहले ये कॉलम थे, अब ये रोज बन गई हैं, तो रोज को कॉलम्स के अंदर कन्वर्ट करने को ट्रांसपोज बोलते हैं, ट्रांसपोज। तो ये भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, तो इसको भी हम देखेंगे फ्यूचर के अंदर और हम फिर आगे भी चलेंगे। ठीक हो गया। तो ट्रांसपोज के अलावा आपके पास व्यू करने के और भी मेथड्स हैं। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे व्यू करते हैं डी एफ डॉट लगाने के बाद सॉर्ट इंडेक्स, ठीक है, इंडेक्स की बेस पे इसे हमने सॉर्ट करना है। अब इसके अंदर हमें, अब देखिएगा हमने अपना डेटा यहाँ पे लगाया, इंडेक्स ज़ीरो से लेके नीचे तक जा रहा है, ठीक है। अब अगर हमारा इंडेक्स ज़ीरो या कुछ और तरीके से होता तो हम उस तरीके से भी इसको सॉर्ट कर सकते थे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं लिखता हूँ असेंडिंग इज इक्वल टू और इसको मैं बोलता हूँ कि फॉल्स कर दे। तो चेक करें 86 से अब डेटा स्टार्ट हो रहा है। असेंडिंग का मतलब है कि थोड़े से ज़्यादा तक जाए, छोटे से बड़े तक असेंड करना, चीज़ें असेंड करना, छोटे से बड़े की तरफ जाना, चीज़ें डिसेंड करना, बड़े से छोटे की तरफ आना। तो असेंडिंग और डिसेंडिंग आप यहाँ पे यूज़ करके आपको पता चल जाएगा कि आपने किस तरीके से सॉर्ट करना है। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आपने अगर डेटा सॉर्ट करना है, आप चाहते हैं कि सबसे हाईएस्ट वैल्यू जो है हमारे पास वेट पहले आए, फिर लोएस्ट आए, फिर उससे लोएस्ट आए, यानी कि पहले 100 के जी वाला, फिर 99 के जी वाला, फिर 80 वाला, फिर 60 वाला, ऐसे है। तो आप इसको क्या करेंगे, D F dot sort, sort by values करेंगे और वैल्यूज़ के अंदर आप यहाँ पे अपना जो है वो बाय की कमांड लगा के, बाय की कमांड लगाने के बाद यहाँ पे आप अपना जो है वो वेट लिख देंगे। लेट्स सी जनाब। खैर, तो यहाँ पे भी एरर दे रहा है क्योंकि हमने अभी टाइप कास्टिंग नहीं की, तो जब आप टाइप कास्टिंग करेंगे तो ये काम सही तरीके से करेगा। By the way, type casting करने के बाद ये जितने भी मैंने फंक्शन आपको बताए हैं प्लीज़ इनको रन करें। अगली वीडियो के अंदर मैं बता रहा हूँ कि ओरिजिनल डेटा सेट जब आप डाउनलोड करते हैं तो उसके अंदर ये प्रॉब्लम्स नहीं आती और उस पर मल्टीपल फंक्शंस हमने कैसे अप्लाई करने हैं। See you in the next video.